अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So friends, हो सकता है आपको मेरी आवाज़ स्लो आ रही हो क्योंकि शायद थोड़ा माइक में कुछ गड़बड़ हो गई है, तो मैं उसे दिखा लूँगी, सही करवा लूँगी, पर थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। इसीलिए मैं कैप्शन भी लिख कर वो कर रही हूँ ताकि जो समझ में ना आए आप कैप्शन में देख सको, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, मैंने गोभी लिया है। मैं सिंपली aloo gobi gajar मिक्स वेज बनाने जा रही हूँ बहुत सिंपल तरीके से। ये मेरी one of my favourite recipe है जो मैंने बहुत साल पहले खाई थी और बनाना मैं एकदम ही छोड़ दिया था मैंने इसको, पर आज बहुत दिल चाह रहा था इसको बनाने का। लेकिन फिर पता चला कि ठंड में गोभी में वाइट वाले कीड़े आते हैं जो कि आपको दिखाई भी नहीं देते, कितने ज़्यादा छोटे हैं होते हैं वो। तो उन्हें निकालने का बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है कि आप उसके जो फूल होते हैं ना उन्हें अलग कर लो और उसे नमक के पानी में कम से कम दो से ढाई घंटे के लिए छोड़ दो। तो उसे छोड़ दो उस नमक के पानी में, ठीक है फ्रेंड्स। तब तक सारी प्रिपरेशन मैंने ऑलरेडी करके रखी हुई है। सो फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से नमक के पानी में भिगो दिया था। आप देखो कितने अच्छे से ये हो चुका है। अब इसके बाद पाँच से छः पानी से धोना फॉर द सेफ्टी रीज़न, कि ऐसा ना हो कि अंदर हो और दिखाई ना दे, ठीक है। मैंने सरसों का तेल लिया है पाँच से छः छोटे चम्मच, उसमें मैंने ज़ीरा डाल के अच्छे से चटकने दिया है। फिर मैंने दो स्मॉल साइज़ के आलू से काट लिया था वो। फिर मैंने गाजर लिया है इसमें क्योंकि हम मिक्स वेज बना रहे हैं। फिर गोभी और मटर, इसे हमें सौटे करना है सिर्फ नमक और हल्दी से, ठीक है। मैं बहुत सिंपल तरीके से बना रही हूँ, एकदम लंच और डिनर रेसिपी है ये फ्रेंड्स। अगर आप वेजिटेरियन हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। इसे ढक कर कम से कम लो फ्लेम पर पाँच मिनट इसे पका लेना, ठीक है। जब आप इसे पका लोगे ना, आधी सब्ज़ी आपकी ऐसे ही गल जाएगी। मैं आपको चेक करके दिखा देती हूँ कुछ इस तरीके से। ये देखो, आधी एट्टी परसेंट सब्ज़ी हमारी गल चुकी है, ठीक है। हम इसे खाली करके इसी पैन में हम थोड़ा सा और सरसों का तेल डालेंगे और हमने डाली एक बड़ी साइज़ की प्याज, आप आधी भी डाल सकते हो, ठीक है। इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद मैंने एक ही टमाटर लिया है, मैंने उसे ही डाल दिया है। फिर मैंने लिया एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे भी अच्छे से डाल के रोस्ट कर लिया है। उसके बाद मैंने डाली अपनी रोस्ट की हुई सब्ज़ी। फिर हमें इस सब्जियों को भी इसी में डाल देना है। फिर अच्छे से इसे कम से कम दो से तीन मिनट फ्लेम पर तीन मिनट के लिए सब्ज़ी को अच्छे से भून लेना है।
सो फ्रेंड दो से।
उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सूखा लग रहा है। आप चाहो तो नहीं डालना, लेकिन मैं डाल रही हूँ क्योंकि थोड़ा गीली लंच में सब्ज़ी अच्छी लगती है रोटी चावल के साथ, ठीक है फ्रेंड्स। जब तक ये दो तीन पानी से बॉईल हो जाए ना, उसके बाद हम इसे ढक देंगे कम से कम दो मिनट के लिए, ठीक है, ताकि जो बची कुची सब्ज़ी कच्ची है वो भी ढक जाए, गल जाएगी। उसके बाद हम धनिया से इसे गार्निशिंग करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe, comment करना कैसी लगी सिंपल सी veg recipe, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।